अकूपेशनल के उपलक्ष में रीजनल अकूपेशनल थेरापी कॉन्फरेंस का योचन बिहार कॉलेज ओफ फिजियो थेरिपी एंड थेरापी विकलंक भवन अस्पताल कंकरबाग पटना में विश्य अकूपेशनल के उपलक्ष में रीजनल अकूपेशनल थेरापी कॉन्फरेंस का योचन 9-11-2022 को कॉलेज के केमपस में आयोजित रहा है वहीं डॉक्टर प्रियदर श्री आलोग आयोजल सचिव ने बताया कि रीजनल कॉन्फरेंस में देश भर की नामचीन हस्तियां जिन्होंने अपने मने शेत्र में महारत्ता हासिल की है वहीं इस कॉन्फरेंस में आकर व्यज्याने के स्तर को संबुदित करेंगे डॉक्टर आलोग ने कॉन्फरेंस में डॉक्टर किशोर कुमार से राया जिन्होंने संस्थान एबं अकूपेशनल थेरपी के विसे में जानकारी दी इस कॉन्फरेंस का उद्गाटन दिनांक 19-2022 को माननिय डॉक्टर अशुक चौदरी मंत्री भवन निर्माड बिहार सरकार करेंगे पटना से मिनहाज आलम की रिपोर्ट यह हम लोगा कारिकरम है दो दिवसी है यह रिजिनल अकूपेशनल थेरपी कॉन्फरेंस कर रहे हैं 20 अकूपेशनल थेरपी दिवस के उपलक्ष में इसमें आपको देश भर के नामी अकूपेशनल थेरपिस्ट हैं जो अपने प्रिशेतर में कोई कैंसर में हैं कोई हैंड सब्सक्राइब, जरीटरिक में हैं, पेडियरतरिक में, सारे लोग यहां, एक्सपर्ट को हम लोग ने यहां पर बुलाया है, इस्पेसल गेस्ट के रूप में, जिरका खल सुबह 9 बजे से यहां कारी करम शुरूगा, एक गंडे का सबका कारी करम है, इसमें करिब चुने हुए देश बर से डेर सो लोग करिब हमारे हां पार्टिसिपेंट्स आ रहे हैं तो उसमें डिसकर्शन होगा आज बहुत सारा चेंज है जो कि अपरिस्टरफिक शेदर में हुआ है देश में बाहर में भी हुआ है उसकी जानकारी हम लोगो ही नहीं है पार्टना में बैटके है तो अपडेटेड होने के लिए हर्थ इस तरह के सैंटिविक प्रोडाम का वसकता हम लोगों नहीं है महसूस की इसमें हमारे सभी साथियों को काफी सयोग मिला इस तरह का मोटिवेशन भी पर बड़ी चीज होती है और सात ही दोगों हमिस्था हमारे रहे कैसे इस कंफियों को सफल बनाना है तो यह सारव चार्ड लोग नए जोईन किया है जस्ट दू मइना पहले कहां पर एक कारेक्टर में कौन लोगों उपर में है कौन लोगों घाटन करेंगे और समापन अपना पूर नेम सर्ट मेना नाम है ड्क्र प्यादर शिया लूप और गनेगी सेगर्टीम में हूं इस कंफिरेंस का त्रीक